अश्कार दोस्तों वैश्णभी और्गेनिक डेरी फॉर्म में आपका स्वाज़त है आज हम बात करेंगे इतनो भेटनरी फार्मूला फोर रिटेंटियन ओफ प्लेसेंटा जेर गिराने का जो विधी है या जेर अटकता है तो कैसे निकालें रिटेंटियन ओफ प्लेसेंटा मेथेड है रिक्रॉाइड केंडिशन और रेडिस वन नमबर एक पीस रेडिस ले ले या दो पीस ले ले और लेडी फिंगर ओक्रा मतलब भिंडी देढ़ किलो ले ले देढ़ किलो भिंडी जैगरी गूर ले ले आधा किलो और साल्ट ले ले सत्तर ग्राम और बोल रहा है कट दा लेडी फिंगर इन टू पार्ट फीट दा एनिमल ए रेडिस बित साल्ट वीथें टू आवर ऑफ कैल विंग तू रेडिस दा कॉंसेंस आफ प्लेसेंटा बोल रहा है रेडिस को कट कर लें लेडी फिंगर मतलब मुली और जो भिंडी है उसको कट कर लें तू पार्ट में और एनिमल को बीथ साल्ट दो नमक के साथ दो घंटे ऑफ कैल विंग दो घंटे के अंतराल पर खिलाएं इफ प्लेसेंटा डज नोट फॉल अफ द इवेंट आफ्टर एट आवर ऑफ कैल विंग बोल रहा है बयाने के अगर आठ घंटे बाद भी अगर जेर नहीं गिराती है तो फिड द एनिमल 1.5 किलो ग्रामस ओफ फ्रेस लेडी फिंगर ओकरा फिड द एनिमल जैगरी एंड साल्ट बोल रहा है कि अगर जो है आठ घंटे के अंदर फिर भी अगर जेर नहीं गिराता है तो एनिमल को डेड़ किलो ग्रामस फ्रेस भिंडी काट कर फिड जानबर को गूड और नमक के स साथ मिलाकर आसकता अनुसार खिलाएं इफ आप द प्लेसेंटा डज नोट फॉल अप बारा होवर्स बोल रहा है कैल विंग मतलब बियाने के जो है प्लेसेंटा बारा घंटे तक अगर जेर नहीं गिराता है तो ट्राइट कॉंट भी थे ट्राइड वान आप द द लॉस फोर नोट फॉल इंप द प्लेसेंटा मैनुवल फीड एंट रड़ीस जो फोर विंग द थे इनेमल विंग विक फोर फोर विक बोल रहा है चार बीक तक अ मुली जो है एक अक मुली डेली खिलाना है सुबा और साम जिससे प्लेसेंटा जो है अराम से या जेर जो है गिरा देगी और टू इंच के अथी में एनिमल के बोडी में बोल रहा है कि जब जेर है उसको दो इंच छोड़ करके टाइ इन कॉंट भी थे ट्राइड ऑन दा प्लेसेंटा नियरे पॉसिवल तू दे एनिमल बोडी कट दा कॉर्ड ब्लो इन दा टू इंच के बाद जो प्लेसेंटा जो जेर बाहर निकला हुआ है लटका हुआ है उसको काट के अच्छे से गांठ मार दे और उसके बाद उसको छोड़ दे और इवरी ट्राइड पूल दा प्लेसेंटा मिन्वली बोला है नोट इवर ट्राइड मतल रेडिस देना है सुबा साम वन वीक तक वन डे में टू बार और फोर वीक तो प्लेसेंटा आराम से निकल जाएगा या जेर गिर जाएगा थैंक्यू धन्यवाद अब अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्यू धन्यवाद